हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, यहाँ पे आपका देख सकते हैं, आपको चार्ट क्लियर कर दिख रहा होगा। अब यहाँ पे क्या हुआ, प्राइस आपका नीचे से ऊपर साइड की तरफ जा रहा है और यहाँ पे इसके बाद प्राइस आपका गैप अप ओपन हुआ है, लेकिन इस गैप को सस्टेन नहीं कर पाया। फिर प्राइस आपका यहाँ से नीचे आया, फिर छोटा सा ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर ऐसे ऊपर नीचे ऊपर नीचे कर रहा है। यानी ये जो चार्टिंग पैटर्न है इसको आप कैसे रीड कर सकते हो ये मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। यानी इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ how to read chart and on the basis of chart how to find trading opportunity. Chart को रीड करके उसके बेसिस पे आप ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी कैसे फाइंड कर सकते हो ये मैं आपको इस वीडियो में इन्हीं सब के बेसिस पे एक्सप्लेन करने जा रहा हूं। और इसके ऊपर हम आगे और भी वीडियो बनाएंगे, यानी डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशंस में आप चार्ट को कैसे रीड कर सकते हो ये मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। और अगर आप ये चीज़ सीख जाएंगे तो ट्रेडिंग करना काफ़ी आसान हो जाएगा। तो चलिए चार्ट को देखते हैं और इसके बेसिस पे हम कैसे ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड कर सकते हैं वो सीखते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए, देख सकते हैं ये जो चार्ट है आपका आईसीआईसीआई बैंक यानी बैंकिंग सेक्टर का काफ़ी दिग्गज कंपनी आईसीआईसीआई बैंक का आपका डेली का चार्ट है। अब यहाँ पे टाइम फ्रेम को लेके डाउट रहता है लोगों के मन में, तो अगर आपको chart read करना सीखना है तो सबसे पहले आपको डेली टाइम फ्रेम में ही चार्ट देखना पड़ेगा, क्योंकि डेली टाइम फ्रेम वाला चार्ट काफ़ी हद तक मैच्योर रहता है। फिर उसके बेसिस पे आप ट्रेंड फाइंड कर लो और फिर ट्रेंड फाइंड करने के बाद आप फाइव मिनट फिफ्टीन मिनट का टाइम फ्रेम वाला चार्ट इस्तेमाल करके ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हो। लेकिन अगर आपको चार्टिंग पैटर्न रीड करना सीखना है तो सबसे पहले आपको डेली में आना पड़ेगा, क्योंकि डेली में जो कैंडलस्टिक बनता है वो काफ़ी मैच्योर रहता है और वो काफ़ी मैच्योरिटी के साथ आपको जो भी इंडिकेशंस देता है उस पर आप काफ़ी हद तक भरोसा कर सकते हैं। इसलिए आपको जो चार्टिंग पैटर्न सीखना है इनिशियली में आपको डेली चार्ट में आना, वहीं जाके आपको सारा कुछ क्लियरिटी के साथ समझ में आएगा। तो इसलिए यहाँ पे हम डेली चार्ट पे आए और सारा एग्जाम्पल जो भी हम लेंगे वो डेली चार्ट में ही लेंगे। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आप मल्टीपल ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर सकते हैं, मल्टीपल लाइंस और लेवल्स को स्पॉट करना पड़ेगा। लेवल्स को कैसे स्पॉट करना देख सकते हैं, ये लेवल यहाँ पे आपका सपोर्ट के रूप में काम कर रहा था, इस लेवल को हमने स्पॉट कर लिया है। उसके बाद ये लेवल आपका यहाँ पे रेजिस्टेंस के रूप में काम किया, इसको हमने स्पॉट करके लाइन ड्रॉ कर दिया है। फिर यहाँ पे मार्केट आपका गैप अप दिया, इसके लोएस्ट पॉइंट को हमने मार्क कर दिया। आप चाहो तो इसके हाईएस्ट पॉइंट को भी इस तरीके से मार्क कर सकते हो। तो उसके बाद यहाँ पे हम सब कुछ आपको एक्सप्लेन करते हैं टाइम टू टाइम। तो सबसे पहले यहाँ पे हम क्या एक्सप्लेन कर रहे हैं, यहाँ पे देखिए प्राइस आपका गैप अप ओपन हुआ है, ठीक है, और लेकिन उस गैप को सस्टेन नहीं कर पाया, फिर प्राइस आपका नीचे आ गया। यानी जब मार्केट गैप अप ओपन हो और उस गैप को सस्टेन नहीं कर पाए तो उसको हम लोग बोलते हैं एग्जॉस्टेड गैप, ठीक है। एग्जॉस्टेड गैप का मतलब हो गया वैसा गैप जो कि पूरा का पूरा खत्म हो जाएगा या फिर खत्म हो गया है। तो इस गैप के बेसिस पे हम अपना ट्रेडिंग पोजीशंस कैसे इनिशिएट कर सकते हैं, हम ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी कैसे फाइंड कर सकते हैं, ये मैं एक्सप्लेन करूंगा। और उसके बाद जो भी फर्दर डेवलपमेंट होगा उसको हम कैसे रीड करेंगे वो सब मैं आपको इस वीडियो में एक्सप्लेन करने जा रहा हूं। इसलिए थोड़ा आपको ध्यान के साथ सीखना होगा, क्योंकि ये चीज़ आपको हर एक जगह नहीं बताया जाएगा कि बेसिक से आप चार्ट को कैसे रीड कर सकते हो। तो सबसे पहले देखिए, प्राइस आपका नीचे से ऊपर आ रहा है और ये लेवल क्या बन गया, ये लेवल आपका एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल बन गया, ठीक है। उसके बाद प्राइस आपका ऊपर आ रहा है, यहाँ पे भी सपोर्ट के करीब आया था, इसको ब्रेक नहीं किया, प्राइस ऊपर गया। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या हुआ, प्राइस आपका गैप अप ओपन हुआ है। इसको ध्यान से देखना, प्राइस आपका गैप अप ओपन हुआ और यहाँ पे वॉल्यूम पे भी नजर आई, वॉल्यूम भी कितना ज़बरदस्त वॉल्यूम है, एवरेज वॉल्यूम से लगभग आपका पाँच गुना ज़्यादा वॉल्यूम है। इतना ज़बरदस्त वॉल्यूम के साथ प्राइस गैप अप ओपन हुआ है। तो क्या जैसे ही मार्केट आपका गैप अप ओपन होता है उसके बेसिस पर हमें रिएक्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? गैप अप ओपन होने के साथ नहीं करना चाहिए। सबसे पहले हमें देख लेना है कि जो कैंडल गैप अप ओपन हुआ है वो कैंडल का फॉर्मेशन कैसा हो रहा, वो सॉलिड कैंडल बन रहा है या फिर रिजेक्शन फ्रॉम द टॉप हो रहा है या नहीं हो रहा। तो यहाँ पे अच्छा खासा वॉल्यूम है, वॉल्यूम के साथ बायर्स पूरे के पूरे एक्टिव हुए हैं और जिस प्राइस पे गैप अप ओपन हुआ वहां पे भी बायर्स इंटरेस्टेड हैं और बाइंग चल रहा है। लेकिन जैसे ही कैंडल क्लोज हुआ हमने क्या देखा, strong rejection from the top, क्योंकि ऊपर में अच्छा खासा टेल या फिर वीक बना है। जैसे ही ऊपर में आपको अच्छा खासा टेल या फिर वीक बनता है, मतलब यहाँ पे जो बायर्स हैं इस पार्टिकुलर लेवल पे बायर्स क्या हो रहे हैं, बायर्स यहाँ पे आपके कमजोर हो रहे हैं और जो सेलर है वो यहाँ पे क्या गेन कर रहा है, वो यहाँ पे अपना स्ट्रेंथ गेन कर रहा है। तो पूरे को आप एक स्टोरी की तरह समझिए। यहाँ से बायर्स चल रहा सब साथ में, अब यहाँ पे गैप अप ओपन हुआ है तो यहाँ पे भी बायर्स है और बायर्स का वॉल्यूम भी है, मतलब बायर्स अच्छे खासे क्वांटिटी में है। लेकिन जैसे ये काफ़ी ऊपर गया उसके बाद क्या हुआ, बायर्स ने यहाँ पे साथ देना बंद कर दिया, एक एक करके बायर्स यहाँ पे निकलते चले गए। अब बायर्स निकलने का कुछ भी रीजन हो सकता है, प्रॉफिट बुकिंग हो सकता है या फिर सेलिंग प्रेशर हावी हो सकता है या फिर उस लेवल पे आ गया जहाँ पे हमें रेजिस्टेंस लेवल देखने को मिल रहा है। तो ये किसके इलाके में आ गया, सेलर्स के इलाके में आ गया। और जैसे जैसे ऊपर चलता गया बायर्स यहाँ पे कम होता गया और धीरे धीरे बायर्स बहुत कमजोर हो गए। और जैसे ही बायर्स कमजोर हुए सेलर्स ने अपना स्ट्रेंथ गेन किया, क्योंकि मार्केट में दो ही लोग होते हैं, बायर्स या फिर सेलर्स। आपको किसी एक के साथ जाना होता है। अगर आपने सही पार्टी पिक किया तो आप यहाँ पे प्रॉफिट बनाओगे, गलत पार्टी पिक किया तो आप यहाँ पे लॉस बनाओगे। तो इसलिए जो भी बायर्स या सेलर्स के ग्रुप में आपको ज्वाइन करना होता है, देख के किसका स्ट्रेंथ है, जिसका स्ट्रेंथ है उसके साथ आपको जाना पड़ेगा, तभी आपको प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा। यहाँ पे कमजोर के साथ नहीं जाना है, कमजोर के साथ जाओगे तो यहाँ पे लॉस उठाना पड़ेगा।
तो वही चीज़ हुआ, यहाँ पे मार्केट आपका नीचे आना स्टार्ट हो गया है और उसके बाद ऊपर में जो भी आपका ग्रीन कैंडल बना सब में ऊपर में अच्छा खासा लॉन्ग टेल हमें देखने को मिला है। दैट मीन्स टू बायर्स का स्ट्रेंथ नहीं है और सेलर्स अपना स्ट्रेंथ गेन करा। जैसे बायर्स का स्ट्रेंथ नहीं है तो हम क्या करेंगे, हम बाइंग करना अवॉइड करेंगे और हम यहाँ पे सेलिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड करने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे हमने इस चार्टिंग पैटर्न को समझ लिया कि यहाँ पे बायर्स में स्ट्रेंथ नहीं है, सेलर्स में स्ट्रेंथ है। तो हम क्या करेंगे, अब यहाँ पे हम सेलिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड करेंगे, यानी सेल करने का मौका तलाशेंगे। तो सेल करने का मौका हम कब फाइंड करेंगे, ये कैंडल काफ़ी स्ट्रांग है, इसके लोएस्ट पॉइंट को हम मार्क कर सकते हैं एज ए लेवल की तरह। अगर इसके लोएस्ट पॉइंट को प्राइस ब्रेक करके नीचे आता है तो वहाँ पे हम सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे क्योंकि अच्छा खासा लेवल बना हुआ है। अब यहाँ पे देखिए दो कैंडल आपका ग्रीन बना है, सारे में हमें वीकनेस देखने को मिला। उसके बाद अगला कैंडल आपका रेड बना, मतलब सेलर्स ने यहाँ पे अपना स्ट्रेंथ दिखा दिया और अच्छा खासा रेड कैंडल बना है और इसी लेवल के आसपास क्लोजिंग दिया। तो जो अब हमारा स्टॉप लॉस क्या होगा, स्टॉप लॉस भी हमें एक काफ़ी स्ट्रिक्ट चाहिए। अब ये कैंडल करीब करीब इसके करीब आया तो यहाँ पे हम इसको एज ए स्टॉप लॉस रखेंगे। उसके बाद जैसे ही प्राइस इसको ब्रेक करके नीचे आया, यहाँ पे हम क्या करेंगे, एंट्री करेंगे सेल साइड की तरफ। यानी यहाँ पे जो हमारा सेल होगा वो लगभग आपका होगा 800 के आसपास, यानी इस पर्टिकुलर लेवल पे हम क्या करेंगे, सेल करेंगे। उसके बाद टारगेट प्राइस हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, स्टॉप लॉस में या तो वेल डिफाइन ये हो गया, टारगेट प्राइस देखें तो सबसे पहला ये होगा जहां से वो गैप अप की शुरुआत किया था। दूसरा लेवल अगर हम बात करें तो ये मेरा दूसरा टारगेट प्राइस होगा, तीसरा टारगेट प्राइस ये जो सपोर्ट लाइन है वो होगा। तो यहाँ पे अपना तीन टारगेट प्राइस को हमने सेलेक्ट किया। पहला टारगेट प्राइस को इसने आसानी से हिट कर दिया, दूसरा टारगेट प्राइस को भी इसने आसानी से हिट कर दिया, तीसरा टारगेट प्राइस यहाँ पे हिट नहीं हुआ। मतलब यहाँ पे मुझे लगभग 75 पॉइंट्स के करीब प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा है, किसमें, आईसीआईसीआई बैंक में। यहाँ पे 75 पॉइंट्स का मतलब है कि लगभग मुझे 10% का रिटर्न मिल गया इस ब्रेकडाउन में। यानी यहाँ पे जो आपको निगेटिव साइड की तरफ मूव दिखा है इसको हमने आइडेंटिफाई किया, चार्ट को हमने रीड किया और उसके बेसिस पर हमने सेलिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड किया। जैसे हमें सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिला यहाँ पे हमने सेल करके प्रॉफिट बना लिया। तो इसी तरीके से आपको चार्ट को रीड करना। अब देखिए अब आगे क्या हो रहा है, आगे का डेवलपमेंट भी आपको समझना है। सिर्फ आप इस पैटर्न को देख के प्रॉफिट नहीं बना सकते, प्रॉफिट बना भी लिए तो प्रॉफिट को रिटेन करना भी जरूरी है। प्रॉफिट रिटेन करने के लिए क्या करना होगा, आगे का जो भी पैटर्न है हमें वो भी समझना होगा। इसके आगे का पैटर्न भी हम समझते हैं। अब देखिए ये लेवल इनिशियली में जब ब्रेक किया था तो ये क्या बन गया था, सपोर्ट लेवल बन गया। फिर जैसे इसको ब्रेक किया ये क्या बन गया, रेजिस्टेंस लेवल बन गया। अब प्राइस नीचे आया, वापस से इसको टच किया है। अब जैसे ही वापस से इसको टच किया क्या हो गया, बायर्स में वापस से स्ट्रेंथ की कमी हो गया। और यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर में हमें यहाँ पे भी टेल देखने को मिल रहा है। और इसके भी लोएस्ट पॉइंट को मार्क कर देंगे, जैसे इसके लोएस्ट पॉइंट को ब्रेक करेगा यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे भी हम सेल हेयर करेंगे, मतलब यहाँ पे भी हमें सेल साइड की तरफ जाना, वापस से 750 के करीब यहाँ पे हम सेल करेंगे।
उसके बाद पहला टारगेट प्राइस मेरा यही लाइन बनेगा, यानी यहाँ पे हम अपना सेल पोजीशंस में जो भी इनिशिएट किया था वहाँ से एग्जिट करेंगे और प्रॉफिट बुक करेंगे। यानी यहाँ पे भी लगभग आपको 20 पॉइंट से 30 पॉइंट के करीब आसानी से प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा। क्लियर हो गया। अब हमने इसके बेसिस पे क्यों ट्रेड लिया, ये आपका सपोर्ट था, फिर आपका रेजिस्टेंस लाइन बन गया और जैसे रेजिस्टेंस लाइन को टच किया हमें बायर्स में कमजोरी देखने को मिला, सेलर्स यहाँ पे ज़्यादा एक्टिव होते हुए दिखा, तो हम यहाँ पे सेलिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड किया और यहाँ पे हम सेल करके प्रॉफिट बनाया। अब उसके बाद आगे का भी अपॉर्चुनिटी देखना। अब देखिए यहाँ पे सारा एग्जाम्पल आपके सामने है। कौन सा एग्जाम्पल है, जब इसने रेजिस्टेंस लेवल को नहीं ब्रेक किया। आगे एग्जाम्पल है कि रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक कर दिया। और यहाँ पे आप एक और चीज़ देख सकते हैं, वॉल्यूम। वॉल्यूम देखिए कंटिन्यूसली डिक्रीज हो रहा है, वॉल्यूम डिक्रीज हो रहा है रेजिस्टेंस लेवल के पास आके, मतलब यहाँ पे लोग बाहर निकल रहे हैं, लोग प्रॉफिट बुक करें और सेलर्स हावी हो रहे हैं। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, रेजिस्टेंस लेवल के पास आया, अब यहाँ पे देखिए वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है। दोनों में अलग अलग सिचुएशन है। सिर्फ वॉल्यूम के बेसिस पे भी आप यहाँ पे आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि यहाँ पे हमें बाई साइड की तरफ जाना या नहीं जाना, या फिर ये रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक होगा या नहीं होगा। इसी को हम लोग चार्टिंग पैटर्न रीड करना बोलते हैं कि आपको सारा कुछ देखना होगा विथ वॉल्यूम। यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल के पास आया, वॉल्यूम घटने लग गया, यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल के पास आया, वॉल्यूम बढ़ने लग गया। मतलब अब यहाँ पे क्या हुआ, इस रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक कर सकता है, इसके चांसेस है। और यहाँ पे सॉलिड ग्रीन कैंडल का ही फॉर्मेशन हुआ और अगला कैंडल ही इसको ब्रेक करके ऊपर निकला है। तो इस कैंडल में भी हमें थोड़ा सा कंफर्मेशन नहीं मिल रहा है क्योंकि स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन दिया है, तो यहाँ पे हम वेट करेंगे। और अगला कैंडल देखिए क्या हुआ, अगला कैंडल का लोएस्ट पॉइंट और ओपनिंग पॉइंट लगभग सेम ही है, ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है। मतलब जिस प्राइस पे ओपन हुआ वहीं से यहाँ पे बायर्स एक्टिव होते हुए दिखे और ये अच्छा खासा ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन किया है। तो इस कैंडल पे हम एंट्री ले सकते हैं, या नहीं तो यहाँ पे भी आप चाहो तो वेट कर सकते हो, इस कैंडल पे भी एंट्री ले सकते हैं। यानी इस पार्टिकुलर लेवल पे हम क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं चार्ट को रीड करते हुए, सारा कुछ सिचुएशन को देखते हुए। और उसके बाद हमारा टारगेट प्राइस क्या रहेगा, ये एक लेवल है जहाँ पे प्राइस रुका था या फिर जहाँ पे हमने सेल किया था। ये लेवल को हम टारगेट वन मान लेंगे, इससे थोड़ा सा ऊपर इसको टारगेट टू मान लेंगे, फिर इस लेवल को हम टारगेट थ्री मान लेंगे। तो लगभग लगभग इसने तीनों टारगेट को हिट कर दिया। उसके बाद इसको हम चौथा टारगेट मान लेंगे। तो ग्रेजुअली हम ऊपर साइड की तरफ जाते चलेंगे और इस तरीके से यहाँ पे आप प्रॉफिट बना सकते हैं। और चाहो तो यहाँ पे आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का भी इस्तेमाल कर सकते हो। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी है। और डायरेक्ट आप chart reading करके ट्रेडिंग मत स्टार्ट करो। सबसे पहले आप बैक टेस्टिंग करो, मतलब पेपर ट्रेडिंग करो, लाइव मार्केट में इसको आप इंप्लीमेंट करो, chart reading करो और वहाँ पे जहाँ पे भी आप बाई सेल पोजीशंस ले रहे हो उसको नोट करने की कोशिश करो, नोट करो और उसके बाद जब आपको कॉन्फिडेंस आ जाए तो डायरेक्ट मार्केट में पूरा कैपिटल के साथ नहीं उतरना, मार्केट में उतरना लेकिन छोटे कैपिटल के साथ, यानी हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार से कम कैपिटल के साथ। उसके बाद आपका वो सब सही होने लगेगा, फिर धीरे धीरे अपना कैपिटल इंक्रीज करो। इससे क्या होगा, आपका अगर स्टार्टिंग में नुकसान भी होता है तो बहुत कम नुकसान होगा और वहाँ से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और उसके बाद धीरे धीरे आपका कॉन्फिडेंस भी इंक्रीज होगा और उस तरीके से आप स्टॉक मार्केट में लंबे समय तक बने रह सकते हैं। लोग क्या करते हैं, ये वीडियो देखने के बाद कल से ही वो ट्रेडिंग करना स्टार्ट कर देते हैं, जो सारा प्रोसेस है वो फॉलो नहीं करते हैं। तो आपको सारा प्रोसेस फॉलो करना होगा, ये भी सिस्टमेटिक तरीका है, तभी जाके आपको प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा। तो यहाँ पे आपने पहला एग्जाम्पल समझ लिया। उसके बाद देखिए आगे और भी बहुत कुछ हुआ है। उसके बाद प्राइस ऊपर गया वापस से, यहाँ पे नीचे में इसको ब्रेक किया और जब नीचे में इसको ब्रेक किया देख सकते हैं वॉल्यूम आपका निगेटिव साइड की तरफ इंक्रीज हो रहा है, फिर यहाँ पे आया है, फिर इसके बाद ऊपर साइड की तरफ गया है। तो इन सबको आप सेम तरीके से रीड कर सकते हो, जैसा मैंने प्रीवियस एग्जाम्पल में लिया था उसी तरीके से सारा कुछ आप यहाँ पे आगे का भी पैटर्न यहाँ पे रीड कर सकते हो। तो यहाँ पे अब हम दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। अब यहाँ पे हम H D F C bank के चार्ट पे आते हैं। ये H D F C limited है, बैंक नहीं है। इसके डेली चार्ट पे यहाँ पे हम आ गए। अब यहाँ पे भी आपको उसी तरीके से सारा कुछ chart reading करना है और जो हमारा इस chart reading में मेन फोकस है क्या है, एग्जॉस्टेड गैप के ऊपर हम फोकस कर रहे हैं। यानी गैप अप मार्केट भी आपका बहुत तरीके होता है। सबसे पहले हम एग्जॉस्टेड गैप के बेसिस पे कैसे ट्रेडिंग लेंगे और उसके बाद जो हम यहाँ पे प्रॉफिट बनाए उस प्रॉफिट को आगे हम कैसे सिक्योर करेंगे, उसके बाद मार्केट का जो भी डेवलपमेंट होता है उसके बेसिस पे हम कैसे ट्रेड इनिशिएट करेंगे। और नेक्स्ट वीडियो हम किस पे फोकस करेंगे, नेक्स्ट वीडियो हम फोकस करेंगे कि अगर मार्केट आपका गैप अप ओपन हुआ और गैप अप के बाद ये वापस से ऊपर ही जा रहा है तो उसके बाद हमें क्या करना है और उस बेसिस पे हमें कैसे अपॉर्चुनिटी खोजना, ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी, और उसके बेसिस पे कैसे चार्ट रीड करना, वो सब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा। इस वीडियो में जो एग्जॉस्टेड गैप है उसको आपको समझना और उसके बाद क्या फर्दर डेवलपमेंट होता है उसके बेसिस पे chart reading kaise करना, वो मैं आपको बेसिकली एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो यहाँ पे देखिए प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ जा रहा है, इसके बाद प्राइस आपका यहाँ पे गैप अप ओपन हुआ है। अब यहाँ पे देखिए गैप अप ओपन हुआ विथ स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम, और जब भी इस तरह का वॉल्यूम के साथ गैप अप ओपन हो और वो गैप सस्टेन ना करे और ऊपर में आपको लॉन्ग टेल या फिर लॉन्ग विक देखने को मिले, इसमें तो और लंबा विक देखने को मिल रहा है, मतलब यहाँ पे क्लियर कट दिख रहा है कि बायर क्या हुए, बायर यहाँ पे बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गए और यहाँ पे जो सेलर है, सेलर्स में यहाँ पे हमें अच्छा खासा स्ट्रेंथ देखने को मिला, मतलब बायर्स कमज़ोर हुए, सेलर्स में स्ट्रेंथ देखने को मिला। तो क्या प्राइस ऊपर जाएगा? बिल्कुल नहीं, प्राइस नीचे साइड की तरफ आएगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जब भी ऐसा सिचुएशन देखने को मिले तो जो भी कैंडल गैप ओपन दिया उसके लोएस्ट पॉइंट को हम मार्क करेंगे और उसको ब्रेक करके नीचे आया तो हम सेल साइड की तरफ जाएंगे और जो भी कैंडल इसको ब्रेक किया है उसके हाईएस्ट पॉइंट को हम एज ए स्टॉप लॉस रखेंगे। तो यहाँ पे देखिए इस कैंडल ब्रेक करके नीचे आया, इसका जो भी हाईएस्ट पॉइंट है वो मेरा स्टॉप लॉस बन जाएगा और ये लेवल जैसे ब्रेक हुआ यहाँ पे हम सेल करेंगे, यानी यहाँ पे हम जो सेल कर रहे हैं लगभग आपका 2550 के करीब यहाँ पे हम सेल कर रहे हैं। और उसके बाद टारगेट प्राइस क्या रखेंगे, सबसे पहला टारगेट प्राइस हमारा यही रहेगा, यानी टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो लगभग आपका 2420 के आसपास ये हमारा टारगेट प्राइस होगा, यानी लगभग 100 पॉइंट से ज़्यादा का यहाँ पे 130 पॉइंट का पहला हमारा टारगेट प्राइस था। स्टॉप लॉस की अगर हम बात करें तो स्टॉप लॉस इससे छोटा ही है। अगर हम एग्जैक्ट वैल्यू की बात करें तो स्टॉप लॉस इसका हाईएस्ट पॉइंट कहाँ पे है, 72 पे है, यानी यहाँ पे सिर्फ जो एसएल है आपका 20 पॉइंट का एसएल है और टारगेट हमारा 130 पॉइंट का, यानी रिस्क रिवार्ड रेशियो काफ़ी हद तक मेरे फेवर में ही है। तो यहाँ पे हम आसानी से सेल कर सकते हैं। उसके बाद दूसरा टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो सेकेंड टारगेट प्राइस हमारा ये हो जाएगा, यानी ये मेरा बन जाएगा टारगेट 2 और ये मेरा बन जाएगा टारगेट 3। और इसने पूरा का पूरा तीनों टारगेट को इसने हिट कर दिया, यानी यहाँ पे आपको अच्छा खासा प्रॉफिट मिल गया। लगभग आप 2500 करीब सेल करें और ये आपका लगभग 2050 के करीब प्राइस आके रुका है, यानी यहाँ पे लगभग आपको 500 पॉइंट के करीब प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा। अगर हम परसेंटेज की बात करें तो लगभग आपका 18 से 20% करीब यहाँ पे आपको रिटर्न आसानी से मिलता हुआ दिखा HDFC limited के डेली चार्ट में। तो ये किस बेसिस पे हमने आइडेंटिफाई किया, ये जो एग्जॉस्टेड गैप है उसके बेसिस पे यहाँ पे हमने सारा कुछ फिल्टर किया, chart reading किया और chart reading के बेसिस पे हमें यहाँ पे एंट्री पॉइंट मिला। और जैसे ही ये सारा कुछ हुआ, यहाँ पे हमें बाई नहीं करना, जैसे ही बाई नहीं करना तो यहाँ पे हमें सेलिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड करनी है, यानी सेल करने का मौका फाइंड करना है। तो यहाँ पे मजबूत कौन हो रहे हैं, सेलर्स मजबूत हो रहे हैं, तो हमें जिसमें स्ट्रेंथ है उसके साथ जाना पड़ेगा। सेलर्स में स्ट्रेंथ है तो हम सेल करने का अपॉर्चुनिटी फाइंड किए। जैसे ही हमें एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी मिला लेवल्स के बेसिस पे, वहाँ पे हमने सेल किया और हमें अच्छा खासा प्रॉफिट मिला। अब इसके बाद देखिए ये आपका क्या था, इनिशियल से सपोर्ट लेवल था, इसके करीब आया है और यहाँ से प्राइस फिर आपका अपसाइड की तरफ जाने लगा है। तो यहाँ पे हमें क्या करना, बाय करना और इससे थोड़ा सा नीचे देख सकते हैं ये कैंडल सबसे लोएस्ट है, तो ये लेवल मेरा एसएल बन जाएगा। फिर प्राइस ऊपर गया है, यहाँ पे आप चाहो तो प्रॉफिट बुक कर सकते हो क्योंकि तीन कैंडल का टॉप सेम है, नहीं तो प्राइस नीचे है, फिर एसएल हिट नहीं हुआ, फिर आपका अपसाइड की तरफ गया और यहाँ पे चाहो तो आप इसको टारगेट 1 रख सकते हो और इसको टारगेट 2 रख सकते हो। अच्छा खासा प्रॉफिट आप इसके बाद भी बना सकते हो। वापस से आपका नीचे साइड की तरफ आया, लेकिन ये आपका एसएल हिट नहीं करेगा, उससे ऊपर ही है और फिर प्राइस आपका यहाँ से अपसाइड की तरफ गया। तो कई बार इस सपोर्ट लेवल को रिस्पेक्ट कर रहा है, तो हम इस सपोर्ट लेवल को पकड़ के बैठे रहेंगे। जैसे ही सपोर्ट लेवल के पास क्या दिखेगा, यहाँ पे हमें सेलर्स में कमजोरी दिखेगा। देख सकते हैं यहाँ पे जैसे ही आया वॉल्यूम घट रहा है, यहाँ पे भी जैसे आया हमें पॉजिटिव वॉल्यूम दिख रहा है, निगेटिव वॉल्यूम नहीं दिख रहा है। मतलब इस पार्टिकुलर लेवल पे आने के बाद क्या हो रहा है, बायर्स में स्ट्रेंथ आ रहा है। तो इसी के बेसिस पे हम चार्ट वेट किया और इसके बेसिस पे यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसके करीब आएगा, तो यहाँ पे हम सेलिंग अपॉर्चुनिटी नहीं बाइंग अपॉर्चुनिटी खोजेंगे, क्योंकि यहाँ पे एग्जैक्ट उल्टा हो रहा है। इस पार्टिकुलर लेवल पे आने के बाद जो सेलर है वो यहाँ पे कमज़ोर हो रहे हैं और जो बायर हैं वो यहाँ पे अपना स्ट्रेंथ गेन कर रहे हैं। इसलिए इस पर्टिकुलर लेवल पे आने के बाद हम बाइंग अपॉर्चुनिटी खोजेंगे और यहाँ पे हम क्या खोज रहे थे, यहाँ पे हम सेल करने का अपॉर्चुनिटी खोज रहे थे, क्योंकि यहाँ पे सेलर्स स्ट्रांग थे। तो आपको बस दो ही चीज़ फाइंड करना है, जो पर्टिकुलर लेवल है वहाँ पे स्ट्रेंथ किसका ज़्यादा है, बायर्स या फिर सेलर्स का। बायर्स का ज़्यादा है तो बाइंग अपॉर्चुनिटी फाइंड कीजिए, सेलर्स का ज़्यादा है तो सेलिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड कीजिए और सही जगह फाइंड कीजिए एंट्री लेने का और सही जगह आपको स्टॉप लॉस भी फाइंड करना। इसके बाद आप आसानी से चार्ट जो रीड किए उसके बेसिस पे प्रॉफिट बना सकते हैं। सो उम्मीद करते हैं ये जो यूनिक कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया और काफ़ी बेसिक कॉन्सेप्ट है, ये चीज़ समझ में आ गया होगा और आपको chart reading आगे करने में काफ़ी आसानी होगी। सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इंकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।